नमस्कार, मैं दर्शना शेलके, AAPKA NEWS में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की TAJA खबरों पर। आज देश भर में हनुमान जयंती मनाई जा रही है। पलूस तहसील के आमनापुर गांव में ग्राम दैवत श्री हनुमान जयंती उत्सव पर विविध कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। इसमें सुबह हरिभक्त पारायण, बाला साहेब पवार जी का हनुमान जन्मकाल कीर्तन और पुष्पवृष्टि की गई। इस अवसर पर बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं की बड़ी भीड़ उमड़ी। यहाँ पर परंपरा के अनुसार खीर का प्रसाद को राजमाने भाइयों की तरफ से वितरित किया गया। इस यात्रा के अवसर पर श्याम यात्रा कमेटी की तरफ से महाप्रसाद तथा रात हनुमान जी की पालकी का आयोजन किया गया है। इस उत्सव का संयोजन श्री हनुमान मंदिर आमनापुर यात्रा कमेटी की ओर से किया गया है। संवाददाता संदीप नाजरे, पलूस, AAPKA NEWS.
अपने कच्चे मकानों के बाहर बैठे हैं वो लोग जिन्हें गरीबों के चलते आवास नहीं मिला। जी हाँ, बिल्कुल सच है। आवास तो गरीबों के लिए आए, लेकिन प्रधान ने पैसा लेकर अपात्रों को बांट दिए और बचे शौचालय वे भी अपात्रों को मिले, जिसके बाद ये ग्रामीण अब खुली छत के नीचे रहने लगे और खुले में शौच जाने लगे। हालत इन ग्रामीणों के हाथ से बाहर इसलिए है क्योंकि इनकी पहुंच ऊपर नहीं है और ये अधिकारी इनकी सुन नहीं रहे हैं। ग्रामीणों का आरोप है कि इकदरा प्रधान कुमारी रचना इनसे आवास और शौचालय के नाम पर कमीशन मांग रही है।
20 साल से प्रधानी है, हमें न कॉलोनी दी न कछु। और इनने कि हम तुम हमें वोट दो, हम तुम्हें कॉलोनी दी। पहले वोट हमने डाला, इनने 501 रुपये हमें दे इनाम के, पहला वोट डाला तो हमने कॉलोनी दे दी, हमारे घर खसवाए दो इनने। और उसके बाद हमारे अभी तक कॉलोनी नहीं मिली और लिस्ट में इनने नाम दिखा दिया। नहीं, ऐसा कुछ नहीं, एक एक घर में चच्चर कॉलोनी है और कम से कम 6-6 कॉलोनी हो गई है। आप बात लो, हम लोगों ने बिल्कुल बात, बहुत से घर ऐसे हैं, मतलब कम से कम 50% है। हाँ, शिकायत का अब यही जरिया नहीं पता चलता है। और जब कहते हैं तो कहते हैं अब ऑनलाइन करवाओ, वीडियो साहब से मिलिए, वहाँ से कॉलोनी में आएगी और उसका बाद मतलब हमसे कोई मतलब नहीं है कॉलोनी के जो कह रहे। हमारा है पुष्पेंद्र कुमार श्री राम।
जब मीडिया की टीम इन लोगों के पास पहुंची तो इन्हें लगा कि साहब आ गए हैं और सारे कागज और पिछला रिकॉर्ड अपने घरों से निकालकर दिखाने लगे। हद तो तब हो गई जब कागजों में हेराफेरी ऐसी मिली कि एक घरा गांव में रहने वाली श्रीकांत दीक्षित को शासन और प्रशासन की लिस्ट में सरवन जाति अति पिछड़ी जाति में शामिल कर दिया गया और वे अपनी जाति बदलवाने के लिए घूम रहे हैं। श्रीकांत का कहना है कि प्रधान ने कहा कि SC caste का आधार कार्ड बनवा लो, फिर कॉलोनी में घर मिल जाएगा। और वहीं दूसरी तरफ गांव में रहने वाले कमलेश, पुष्पेंद्र, गुड्डी, परशुराम और सालिग्राम जैसे पात्र ग्रामीणों को 20 साल से कोई आवास नहीं मिल सका और उन्होंने सरकार से आवास दिलाए जाने की मांग की है।
कॉलोनी 25 साल से प्रधान के घर में प्रधानी है, मतलब कभी पत्नी रहती है तो कभी पति, इस बार लड़की है रचना देवी है, लेकिन सुनवाई हमारी कुछ भी नहीं, ना तो शौचालय ना आवास है और कुछ भी नहीं मुझे मिला इतने दिनों में।
कॉलोनी नहीं रहे कहाँ पे रही आप?
रह रहे हमारे बुढ़े बुढ़े बनाए गए थे हमारे ससुर, उसमें हम रह रहे हैं। हमें कोई वैसी सूचना वैसी हमें सुविधा ही मिली नहीं जो प्रधान से मिलनी चाहिए।
ऐसी क्या बात है जो 20 साल से कोई प्रधान रह रही है और तुम्हें कॉलोनी, आवास, पेंशन कुछ नहीं मिली, कारण क्या है?
ऐसी पैसों के जरिए से, पैसे से प्रधान ही कर लेता अपने घर में, हर किसी को पैसे देता है।
आपने कॉलोनी के लिए कहा था?
हाँ, जाके कॉलोनी हमारे पास है नहीं। हमसे कहा मंत्री के पास जाओ, मंत्री के पास गए, मंत्री ने हमारी बात नहीं सुनी। मंत्री ने बोला है कि ये वाली वो जो है वो लिस्ट वो नील हो चुकी है, अब जो मार्च से बने।
गई थी कभी यहाँ की?
हाँ गए थे, उन्होंने कहा कि BPL सूची में होगा नहीं तो तुम्हारा कुछ नहीं होगा।
आप लोग BPL में कि APL में?
हम BPL में हैं।
पूरे मामले को कई बार अवगत कराने के बाद भी आज तक जिला प्रशासन के अधिकारियों ने इन लोगों की कोई सुध नहीं ली है, जिसके बाद ग्रामीणों में आक्रोश भड़क उठा है और वे आरोपी प्रधान के खिलाफ कार्रवाई किए जाने की मांग कर रहे हैं।
आबादी भी कटी है, उसको भी नहीं कोई हिसाब है।
ये बताओ, प्रधान तो कह रहे सबको कॉलोनी दे दिया है,
कॉलोनी वाली बात ही अलग है।
मिली है?
कॉलोनी अब कहाँ मिली है? मेरा मकान देखिए साहब।
काहे नहीं मिली?
अब भैया घर में रह रहे जो है सो साहब, हम उनसे खिलाफ हैं, सीधी बात।
मिली काहे नहीं ये बताओ।
हमसे वोट मांगे ना।
ब्लॉक से दूसरी लिस्ट आई।
क्या मामला क्या है?
मामला तो कहीं ना कहीं विचलित किया गया है जो है आवास में लिस्ट में एक में जनरल में नाम है, एक में हरिजन में नाम है हमारा। तो हरिजन के हिसाब से उन्होंने कहा कि आधार कार्ड और ये सब आप हमें पेश करिए, आपको लिस्ट में ले लेंगे। लेकिन अब मैं हरिजन का पेश नहीं कर सकता हूँ, तो न पेश होने के कारण हम वंचित हैं। मकान कच्चा है।
आपका क्या नाम है और लिस्ट में क्या नाम है?
मेरा नाम श्रीकांत दीक्षित है और एक लिस्ट में हम दीक्षित ऑलरेडी लिखे हुए हैं, जनरल लिखा है, लेकिन दूसरी लिस्ट में हम जो है हरिजन है, SC लिखा है श्रीकांत दीक्षित के सामने।
उसमें क्या लिखा है? अच्छा, गड़बड़ी कहाँ से हुई?
अब गड़बड़ी तो भाई ये टेक्निकल मिस्टेक कहाँ से होती है हम ये नहीं बता सकते, या तो ब्लॉक से हुई है, या लिस्ट जिसने बनाई है उसने हेराफेरी की, या वहां से जो लिस्ट आई है उसने हेराफेरी हुई।
अच्छा, ये कौन कह रहा है कि आधार कार्ड लिया SC का तब कॉलोनी?
ये हमारी प्रधान जी से मुलाकात, हमने भाई लिस्ट दिखाई, हमने हमारा अच्छा विद्यालय में नाम जो लिस्ट लगी है उसमें बाकायदा मेरा नाम लिखा है, विद्यालय की जो सन 11 की लिस्ट लगी उसमें मेरा नाम लिखा है और लिखने में उसके सामने SC लिखा है। तो हमने कहा जब मेरा नाम है तो भाई हमें मिलना चाहिए।
तो मर जाना।
तो उन्होंने उसमें जब SC लिखा तो बोले कि आप SC का आधार कार्ड, SC की पासबुक, तो हम आपका नाम ले सकते हैं।
अब आप क्या चाहते हैं, क्या होना चाहिए?
हमें तो ये है कि हम SC ना होते हुए जनरल, हर गरीब हैं जनरल है तो क्या मतलब जो है, लेकिन उसका हमें उचित न्याय मिलना चाहिए।
अच्छा, ये आप जो गड़बड़ी हुई आरोप किस पे लगा रहे हैं?
आरोप नहीं है, अब लिस्ट कहाँ से ये मुझे जानकारी नहीं है, लिस्ट की मुझे जानकारी नहीं किसने बनाई, कैसे बनी, कहाँ से बनी, लेकिन लिस्ट में जो हमने एक नेट से निकाली है उसमें हम जनरल हैं।
अब आप क्या चाहते हैं, क्या होना
हम ये चाहते हैं कि कॉलोनी में हमारा नाम लिया जाना चाहिए, जो विद्यालय में नाम लिखा है उस विद्यालय के नाम के आधार पर, और उसमें हम वंचित नहीं रहें।
संवाददाता रामकुमार राठौड़ की रिपोर्ट, उत्तर प्रदेश, AAPKA NEWS.
यह मामला पुरकाजी थाना क्षेत्र के गांव वेसली का है, जो पुरकाजी के खादर क्षेत्र में स्थित है, जहां शुक्रवार को अज्ञात कारणों से भयंकर आग लग गई। आग इतनी भयंकर थी कि दमकल विभाग की कई गाड़ियों ने मौके पर पहुंचकर बामुश्किल आग पर काबू पाया। आग के इस तांडव में 15 झुग्गी झोपड़ियां और उनमें रखा लाखों रुपए का सामान जलकर खाक हो गया। इस आग ने 1.5 दर्जन से ज्यादा परिवारों का आशियाना छीन लिया है। आग लगने की सूचना भाजपा के क्षेत्रीय विधायक प्रमोद उंटवाल, नायब तहसीलदार जनेश्वर सहित प्रशासनिक अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचे और ग्रामीणों से घटना की जानकारी ली। पीड़ित वासित का कहना है, यहाँ आग लग गई, 15 झोपड़ी जलकर खाक हो गई है, घर का सभी सामान जल गया है, मेरे बेटे का दहेज का सामान भी उसके साथ जल गया है। वहीं नायब तहसीलदार जनेश्वर ने जानकारी देते हुए बताया कि हम सूची बनाकर किसका कितना नुकसान हुआ है ये सूची SDM साहब को भेजी जाएगी।
मेरे लड़के के नाम वासिद है जी, गांव भैंसली है जी।
अच्छा, अपना नाम बताइए, नाम। गांव कौन सा है आपका? अच्छा, क्या घटना हुई आपके गांव में?
अजी यहाँ आग लग गई।
कैसे कैसे लगी आग?
ये जी पता नहीं जी कैसे लगी है यहाँ से भैंसली में।
क्या क्या जला है आप लोगों को?
आज दहेज का सामान था उसका, वासिद का,
किसका था? अच्छा, क्या लगता है वासिद आपका?
वो मेरा लड़का लगता है जी।
अच्छा, क्या क्या जला है? और
अजी दहेज का टोटल सामान जल गया जी।
लगभग कितने लोगों के घरों में आग लगी है?
आज 15 है जी।
इसमें हम किस आदमी का नुकसान हुआ है वो लिस्ट तैयार करा रहे हैं। हमारे लेखपाल साहब हैं, कानून साहब हैं, प्रधान जी हैं, ग्रामवासी भी हैं। जिसका इतना नुकसान हुआ शासन के रूप में सहायता दी जाएगी। ये सूची आज हम बना करके SDM साहब को दे देंगे।
अच्छा सर, कितने मकानों में यहाँ पर आग लगी है?
यहाँ पर अभी तैयार कर रहे हैं, 15 बताएगा, 15 मकान है और लिस्ट तैयार कर रहे हैं।
कोई जानी है?
जानी कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन इनके जो आवासीय मकान है, आवासीय मकान में इनका जो भी कपड़ा है, खाने का सामान है, झोपड़ी है, वो सब नष्ट हो गई है।
ये गांव भैंसली वाला है जी।
अच्छा, आग कैसे लगी आज गांव में लगी?
आग ये सारे बंदे मजदूरी पे गए हुए थे। आग का कोई अभी कारण नहीं पक्का पता लगा, ये बिजली से मेन कारण बिजली से लगी आग।
अच्छा, क्या किया जाएगा प्रधान जी इस बारे में? आपका क्षेत्र है तो इन लोगों के लिए क्या मदद की?
देखो जी, हमने सारे को अधिकारियों को फोन फान करे, विधायक जी करा करके बुलवाए, अब मौके पे आए, देखो सरकार क्या मुआवजे की व्यवस्था करती है। ये नुकसान एक आदमी का तो मेरा 3-4 लाख का तो एक आदमी का नुकसान है, बाकी का 1-1 लाख का तो सबका नुकसान है। ये जो झोपड़ी का।
संवाददाता अमित कुमार, मुजफ्फरनगर, AAPKA NEWS.
सांगली जिले के आटपाड़ी तहसील के शेटफले गांव में मंगलवार शाम अज्ञात कारण से खेत में आग लग गई। जिस जगह पर आग लगी थी वहां पर पूरा सूखा घास बड़े पैमाने पर था। इस वजह से आग इतनी तेजी से फैली कि इस आग को रोकने के लिए किसी को भी कोई मौका ही नहीं मिला। यह आग इतनी भयानक थी कि देखते देखते लगभग 200 एकड़ क्षेत्र को अपने आगोश में ले लिया। इस आग के कारण इस क्षेत्र पर खड़ा सूखा घास तो जल ही गया, लेकिन इसके साथ ही खेत में लगे ज़रूरी सामान जैसे प्लास्टिक पाइपलाइन, ठिबक सिंचाई सेट, खेती औजार, जानवरों को खिलाने के लिए जमा करे रखा हुआ चारा और घास जलकर खाक हो गया। इस क्षेत्र में कितना घास था कि यह घास इन किसानों की जानवरों के लिए नई फसल आने तक पूरा पड़ सकता था। इसके साथ ही खेत में खड़े आम, इमली, नीम, बबूल, बेर आदि के पेड़ जलकर खत्म हो गए। पहले ही किसान खेती में होने वाले नुकसान से परेशान है और ऐसे में इस तरह की प्राकृतिक आपदा से हुए नुकसान से किसान पूरी तरह तबाह हो गया है। ऐसे में अब किसानों को इस संकट की घड़ी में मदद की आवश्यकता है, लेकिन हमारा सिस्टम नींद की झपकियां ले रहा है। अब ज़रूरत है तो इन पीड़ित किसानों को उनके हुए नुकसान का जायजा देकर उन्हें मदद दिलाने की आवश्यकता है। इसी बीच राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के तालुका अध्यक्ष हनुमंतराव देशमुख तथा कार्यकर्ताओं ने घटनास्थल का दौरा कर किसानों से मुलाकात कर उनकी हर संभव सहायता करने का भरोसा जताया है।
1700-1800 फुट इतनी पाइपलाइन थी हमारी, अर्धवट जल गई है। बाकी अनार के बाग के लिए हम ठिबक सिंचन का संच आणला होता, तो इस तरह जल गया है। का है तो इस तरह हमारा पूरा खेत जल गया है। इसलिए हम सरकार को विनती करते हैं कि हमारे खेत में पाइपलाइन आता, हम हमारा जीवन कैसा उदाहरण कैसा चलाएंगे हम। इस तरह ये हम बहुत कष्ट करके ये सब जमा किया था। ये सब गवर्नमेंट ने हमें किसी योजना तो ना हमें मदद करना चाहिए। लाख 1.5 लाख रुपए का नुकसान हुआ है हमारा। खेत में काम कर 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 के हमें सब जमा किया था।
परसों आग लगाया था, वो आग कुछ नहीं रोक पाया था। ये इतनी बड़ी थी और हवा में बहुत बड़ी हो गई। और हमारा नुकसान हुआ, खेत में चारा था जानवर को, वो एक 2000 वैरन जल गया और आजू बाजू को गवत फवत सब कुछ जल गया।
आपका क्या नुकसान क्या हुआ?
हमारा जानवर को क्या अभी खिलाऊंगा ये पता नहीं।
संवाददाता अशोक पवार, सांगली, AAPKA NEWS.
कठूमर थाना क्षेत्र के ग्राम बनोखर में इन दिनों बंदरों के आतंक से स्थानीय लोगों को डर के साये में जीना पड़ रहा है। गुरुवार सुबह बनोखर निवासी वृद्धा 70 वर्षीय शकुंतला देवी पर पानी भरते समय बंदरों ने अचानक हमला कर दिया, जिससे असंतुलित होकर वृद्धा सीढ़ियों से नीचे जा गिरी। गंभीर अवस्था में शकुंतला देवी को उपचार के सामान्य चिकित्सालय लाया गया, जहां चिकित्सकों ने जयपुर रेफर कर दिया। घायल शकुंतला देवी ने पुत्र राधेश्याम तिवारी ने बताया कि पिछले लंबे समय से क्षेत्र में बंदरों का आतंक बना हुआ है, लेकिन प्रशासन की ओर से कार्रवाई नहीं की गई। ऐसे में जल्द ही इन बंदरों को पकड़ने का कार्य किया जाना चाहिए ताकि इस तरह की घटना की पुनरावृत्ति ना हो।
कठूमर क्षेत्र के ग्राम बनोखर में बंदरों का आतंक बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। वहाँ लोग बंदरों के भय से एकदम डर के जी रहे हैं। इवन वो घर से बाहर नहीं निकल पाते हैं बंदरों के डर से। आज सुबह की घटना है, 70 वर्षीय बुजुर्ग औरत थी शकुंतला देवी, वो पानी भर रही थी, उनको बंदरों ने उनको बुरी तरह से घायल कर दिया है और वो डर के मारे नीचे आने लगी तो सीढ़ियों से फिसल गई और उनकी हालत बहुत ज़्यादा नाजुक हो गई और इस वक्त वो अलवर के सामान्य चिकित्सालय में भर्ती हैं, उनका इलाज कराया जा रहा है। प्रशासन इस बात पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। मेरी प्रशासन से रिक्वेस्ट है कि वो इस बात पर ध्यान दे और बंदरों के इस आतंक पर थोड़ी रोक लगाए।
संवाददाता रुपेश शर्मा, कठूमर, AAPKA NEWS.
पनवेल के अंजुमन ए इस्लाम कालसेकर कॉलेज का कॉन्वोकेशन सेरेमनी संपन्न हुआ, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में Abbas Naqvi, central government union minister और doctor Zaheer Kazi, president of Kalsekar भी मौजूद थे। इनके अलावा मान्यवर अतिथि जैसे Sahir Khatib, vice chairman of Medley pharmaceutical limited, doctor V Jyoti Prakash, IIT Bombay से भी लोग मौजूद थे। बड़ी संख्या में छात्र भी मौजूद थे। अब्बास नकवी ने छात्रों को शुभकामनाएं देते हुए भविष्य के लिए प्रोत्साहित किया और कहा कि
गवर्नमेंट शिक्षा का सशक्तिकरण हो पाएगा। और अंजुमन इस्लाम इस दिशा में बहुत अच्छा काम कर रही है। शिक्षा के क्षेत्र में अल्पसंख्यकों को उनकी मुख्य धारा में शामिल किया जा सके शिक्षा में, उसके लिए जो काम कर रही है हमारी मिनिस्ट्री भी और हमारी सरकार भी उस दिशा में जो है वो पूरी मेहनत से काम कर रही है। और हमारी कोशिश है कि हमने इन पिछले 3 सालों में एक बड़ा अचीवमेंट किया है कि जैसे लड़कियों का ड्रॉप आउट रेट लगभग 70% से ज़्यादा था, वो घट करके अब जो है वो 38 to 40% रहा है। हमारी कोशिश है कि आने वाले दिनों में ड्रॉप आउट रेट माइनॉरिटीज़ और मुस्लिम्स का जो है वो 0% होना चाहिए।
डॉक्टर ज़हीर काजी ने भी शुभकामनाएं दी और कहा कि
और हमारे जो minority affairs minister Mukhtar Abbas Naqvi साहब स्पेशली इस डिग्री फेलिसिटेशन के प्रोग्राम के लिए डिस्ट्रीब्यूशन, ये बहुत बड़ी बात है अपने आप में। और उन्होंने अंजुमन के बारे में जो कहा, आपने अभी वाइट भी दे दिया उन्होंने कि Anjuman is a role model, तो इससे ज़्यादा हमारे लिए खुशी क्या हो सकती है। और अंजुमन की जो खिदमत है 145 साल में इतने सारे अचीवमेंट्स हमारे हैं और 1,10,000 बच्चे पढ़ते हैं और हमारे इंस्टीट्यूशंस को गवर्नमेंट के एजेंसीज मेयारी, मिसाली, तारीखी इंस्टीट्यूशंस ऐसे सर्टिफिकेशन मिलते हैं। और हमारे बच्चे जो परफॉर्मेंस दे रहे हैं वो ऐसे परफॉर्मेंस है कि बहुत कम बच्चे इस तरह के परफॉर्मेंस दे पाते हैं। तो अंजुमन में इस तरह से एक मेयारी इदारा है, अच्छी तालीम दी जाती है। और ये जो कैंपस में आज डिग्री डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, ये हिंदुस्तान का नंबर 1 माना जाता है, क्योंकि एक साथ में एक इंजीनियरिंग, आर्किटेक्चर, फार्मेसी और पॉलिटेक्निक है। इसको इंटीग्रेटेड टेक्निकल कैंपस कहते हैं। और ये सक्सेसफुल मॉडल जो है AICTE Delhi में हर शख्स को जो भी मॉडल शुरू करना चाहता है इस तरीके का, तो कहते हैं रोल मॉडल है अंजुमन का कालसेकर कैंपस को देखिए।
संवाददाता नियति त्रिलोकेकर, नवी मुंबई, AAPKA NEWS.
Uttar Pradesh के जनपद मुजफ्फरनगर में 25 मार्च को बड़ी शान शौकत से हुई थी एक शादी। शादी में माँ बाप, ताऊ, चाचाओं ने मिलकर बड़े जोरों शोरों की बड़ी बारात बुलाकर लाखों रुपए खर्च कर दान दहेज देकर अपनी लाडली बिटिया को विदा किया था।
लेकिन 72 घंटों में ही इस लाडली बिटिया के सब अरमान धरे रह गए। जब इस लाडली को ससुराल में पहुंचते ही गाड़ी की डिमांड रखते हुए शादी में खाना भी मनपसंद ना मिलने की बात कहकर बहुत बुरी तरह से मारपीट करते हुए बहुत अश्लील तरीके से शारीरिक यातनाएं देकर जेठ के लड़कों ने भी अश्लील हरकतें कर डाली। विरोध करने पर उसके साथ मारपीट की गई। गंभीर हालत में लड़की को उसके घर के पास फेंक कर चले गए। आज सुबह 8 बजे से पीड़ित परिजन नगर के तीनों थानों के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन अभी तक भी पुलिस ने पीड़ित लड़की और उसके परिजनों की पीड़ा भी नहीं सुनी और एक दूसरे की एरिया का केस होने का बताए गए। आरोपी दुल्ला सऊदी अरब में काम करता है, जबकि लड़की ग्रेजुएट है। लड़की के परिजनों ने शादी के निमंत्रण पत्र में सरकारी स्लग बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ भी लिखवाया था।
यूं कहा जब तेरी फुप्पो छोटी उस गाय में बाइक दी तो क्या तुझे चलने में भी कार नहीं दे सकते।
किसने कहा है?
बड़े जेठ ने इंतजार नाम है उसका,
अच्छा, फिर
और जिससे मेरी शादी हुई उसने भी कहा कार क्यों नहीं लेकर आई, मार पिटाई करी मेरे साथ
और क्या हुआ? किसने करी मारपीट?
जेठों ने और जेठानी ने।
कार की डिमांड थी उनकी?
हाँ,
अच्छा, तुम्हारे शौहर ने जो क्या उसने मारपीट की है?
मारपीट सबने करी मेरे साथ और उसने बहुत बदतमीजी करी, बताने के लायक नहीं है।
कितने दिन हुए थे तुम्हारी शादी को?
आज चौथा दिन है।
तो झगड़ा किस बात पे लेके शुरू हुआ था पहले?
कार को बस कि कार चाहिए, फिर कहा कि तू अच्छी नहीं है, तेरे माँ बाप ने हमारे मेहमानों की इज्जत नहीं करी, उन्हें खाना नहीं खिलाया, खाना टूट गया तुम्हारा।
तो शादी से पहले भी उन्होंने कार की डिमांड करी थी?
कुछ नहीं कहा था, बस ये कहा था कि लड़की चाहिए मुझे, हमें। मेरे अब्बू ने कहा कि हाँ लड़की है बस मेरे पास, कभी आज तक उन्होंने कभी कुछ नहीं कहा, कभी भी।
3 दिन में ससुराल वालों का इस तरह का रूप देखा तो कैसा?
बस मेरी आंखों से जिस तरह मैं अब हूँ ना, बस मैं वहाँ इसी तरह रही, न खाया न पिया न खिलाया किसी ने,
क्या कभी सोचा था इस तरह के दिन आएंगे?
कभी भी नहीं सोचा मैंने।
अब क्या चाहती हैं आप? अब क्या चाहती हैं आप?
अच्छा, कब से आप हॉस्पिटल में हैं?
आज तबीयत बहुत खराब है।
तो कोई पुलिस वाला आया है यहाँ पे? किसी तरह की कोई मदद मिली है पुलिस से?
नहीं, कुछ नहीं।
इन्हें ये बताओ, ससुराल वालों में ने उसमें सब आदमियों ने ही मारपीट की है कि औरतों ने भी की है?
आदमी ने भी की, औरतों ने भी की। जो जेठ का लड़का है उसने मेरे साथ जबरदस्ती की 27 तारीख में रात में 10-11 बजे के आसपास। मेरे पास कोई था नहीं, वहाँ मैं लेटी थी। जब मैंने शोर करा, जब आए सारे, वे भी उल्टा मुझे ही गाली देने लगे। फिर उन्होंने मुझे मारने की कोशिश करी, सबने मिल के।
पूरा गांव उनके साथ है।
देखो ऐसा है, उसकी 3 दिन पहले शादी हुई है, 25 तारीख को बता रही है वो। और उसके इसमें जो है मतलब वाइटल्स माने पल्स और वो तो सब ठीक चल रहा है। जो वो सिम्टम्स बता रही है वो शादी के बाद अक्सर जो है और हो जाते हैं। बाकी जो और चोटों के निशान बता रही है वो डॉक्टर साहब देखेंगी और उसके बाद उसको उसी तरह से रिपोर्ट कर दिया जाएगा। ये इनका जो झगड़ा ज़्यादा लग रहा है और वो लड़की घबराई हुई ज़्यादा है।
कंडीशन क्या है डॉक्टर साहब उसकी?
लड़की ठीक है, वो उसको मतलब जहाँ उसका जैसा होता है ना वाइटल्स ठीक है, मतलब उसके जो नब्ज ठीक चल रही है और पल्स वो जो है रेस्पिरेशन भी नॉर्मल है, उस तरह से कोई इंजरी वाली बात नहीं है।
इस टाइम यहाँ पे इसको एडमिट किया गया था?
वो घबराहट बहुत है उसे।
एडमिट कब किया गया था?
एडमिट तो अब एग्जैक्ट टाइम क्या है ये तो मैं डॉक्टर साहब, मैं तो गई हुई थी मीटिंग में।
आज ही हुआ ना?
हाँ, वो अभी आई है, मेरे ख्याल से 2 घंटा हुआ होगा।
हाँ, सुबह 8 बजे सुबह से है जी, वो सुबह से।
सुबह 8 बजे।
नहीं, सुबह 8 बजे की तो नहीं होगी
सुबह 8 बजे
सुबह 8 बजे से है जी।
हाँ, तो सुबह 8 बजे से तो इसमें तो इसलिए भी यदि हो सकता है 8 बजे जब आई हो तो।
सुबह से आपके यहाँ पेशेंट है, आप
कोई चेकअप नहीं हुआ?
नहीं, एक मिनट, सुबह 8 बजे तो नहीं थी, मैंने राउंड लिया है तब तक तो थी नहीं भैया।
25 तारीख में इन्होंने शादी की थी लड़की की, आठलोर गांव में जो सिटी कोतवाली में पड़ता है। आज बताया जा रहा है कि लड़की को गंभीर हालत में ससुराल वाले फेंक कर चले गए।
हाँ, मुझे भी अभी पता चला है, इनके परिवारजनों से बात की गई, जैसा इन्होंने बताया कि इनकी लड़की को इनके घर के पास छोड़ के चले गए, जिन्होंने उसे अस्पताल दाखिल कराया, तहरीर लेकर आए हैं। जांच की जाएगी, सत्यता के आधार पर निष्पक्ष कार्रवाई, विधिक कार्रवाई की जाएगी।
संवाददाता अमित कुमार की रिपोर्ट, उत्तर प्रदेश, AAPKA NEWS.
आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही TAJA खबरों के लिए देखते रहिए AAPKA NEWS.